हेलो दोस्तों, vedic home remedies में आपका स्वागत है। आज मैं आपको चूहे के काटने पर क्या घरेलू उपाय किए जाएँ, आइए जानते हैं। पुदीने की हरी पत्तियों को पानी में पीस कर लुगदी को चूहे द्वारा काटे गए स्थान पर लेप करने से चूहे का विष नष्ट हो जाता है। इसके साथ ही पुदीने की पत्तियों को खाना भी अच्छा रहता है। चूहे के अतिरिक्त नेवले या फिर बिल्ली ने काट लिया हो तो पुदीना खाने और पुदीनों की पत्तियों का लेप करने से नेवले या बिल्ली काटे का विष उतरता है। पुदीने का पानी लगातार पिलाते रहने से कुछ विषों का प्रभाव भी कम हो जाता है और दंश स्थान पर पुदीना पीस कर लगाने से विष भी खिंच जाता है। बर बिच्छू या फिर जहरीले कीड़े के दंश पर भी यह प्रयोग लाभप्रद है। पुदीने के लेप के साथ पुदीने की पत्ती पान में रखकर खाने से बिच्छू का विष भी उतरता है। जैसे ही चूहा काटे तुरंत ही स्नाय के पत्ते उबालकर कुछ दिन रोगी को पिलाए तो चूहे का विष लेटरिन के रास्ते से निकल जाता है। चूहा काटने के स्थान पर पीड़ा तो अवश्य होती है और सूजन व लाली भी आ जाती है और शरीर में जलन और दिल में घबराहट सी होती है। रोग पुनः उभर आता है। महीने दो महीने तक ये लक्षण दिखाई देते हैं, परंतु सूजन नहीं उतरती। सांप के दंश स्थान पर ज़ोर से झंझनाहट या पीड़ा होती है, परंतु चूहा चुपचाप से ही व्यक्ति को काटता है और ज़्यादातर वह उंगली में ही काटता है। चूहे के काटने पर उसके दोनों दांतों के निशान स्पष्ट दिखाई पड़ते हैं और थोड़ा खून भी निकल जाता है, परंतु कई बार चूहे के विष से घाव दिखाई नहीं देते। जब पानी का स्पर्श होता है तब उस जगह जलन होने लगती है। यदि घर में चूहे बढ़ गए हों तो तारपीन के तेल में कपड़ा या फिर कॉर्क भिगोकर चूहे के बिलों और उनके आने जाने के मार्ग पर डाल दें, चूहे जल्दी ही भाग जाएँगे। या फिर फिटकरी को पीस कर चूहों के बिलों में डाल दें या फिर जहाँ चूहे ज़्यादा हों वहाँ फैला दें, क्योंकि चूहे फिटकरी की गंध से भी भागते हैं। तो आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक करें और शेयर करें और मेरी आने वाली नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.